हेलो दोस्तों, मैं हूँ पवित्रा और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल the sweet botanist में। तो दोस्तों देखिए, मेरे टेरेस पे तोरई कितनी सारी लगी हुई हैं और दो ही तोरई की बेल हैं दोस्तों, दो ही प्लांट हैं इसके। तो देखिए, एक ये भी है, ये देखिए। तो मैंने सोचा आपसे शेयर करूँ। ये देखिए, इधर भी लगी है और ऊपर भी लगी है। तो दोस्तों, वैसे तो मेरा वीडियो तोरई के बारे में न हो के मेरे जो करी पत्ता का चार साल पुराना प्लांट है दोस्तों, उसके बारे में है, क्योंकि उसका पॉट टूट गया था और मुझे उसको रिपोर्ट करना पड़ा, क्योंकि लगभग चार साल से ही एक ये प्लांट जो है एक ही पॉट में लगा था। देखिए कितना बड़ा प्लांट हो गया है। और फिर मैंने सोचा चलो आपके लिए इसका वीडियो ही तैयार कर देती हूँ, इसका वीडियो ही बना के आपसे शेयर कर देती हूँ। तो आधा काम तो लगभग मैं कर चुकी हूँ दोस्तों इसकी। देखिए इसके पत्ते वगैरह भी हटा दिए और इसकी देखिए रूट्स भी नीचे से मैंने प्रून कर दी हैं। उसके बाद मेरा मेरा मन करा कि मैं आपसे ये वीडियो शेयर करूँ, वीडियो बनाऊँ। तो आधा काम मैं कर चुकी हूँ और ये देखिए पॉट वो जो है पूरा ही किस तरह टूट गया है, क्योंकि इसमें पूरा ये रूट से जो है भर गया था दोस्तों पूरा पॉट। और ये दस इंची का पॉट था जिसमें कि ये करी पत्ता का प्लांट लगा था। और वैसे तो दोस्तों हमें करी पत्ता की हर वक्त ज़रूरत पड़ती ही रहती है, हमारे किचन में कुछ भी हम बनाते हैं तो उसके लिए। तो ये मेरे बालकनी में है, जब भी ज़रूरत पड़ती है तो मैं यहाँ से इसकी पत्तियाँ तोड़ के यूज़ कर लेती हूँ दोस्तों। तो ये आधा काम हो चुका है, रूट मैंने प्रून कर दिए हैं। अब मैं इसको दोस्तों 20 लीटर की जो बकेट होती है मेरे पास एक पड़ी थी, तो मैं इसी में ही इसको लगाऊंगी दोस्तों। तो जितनी भी मेरे गार्डन की पत्तियाँ वगैरह निकल निकली हैं या निकलती हैं वो मैंने इसमें इकट्ठी कर दी हैं। और सब्जियों और फिर फलों के छिलके भी मैंने इसमें नीचे डाल दिए हैं दोस्तों। अब मैं इसमें इसी जो जो मेरी रूट्स प्रून करी हुई देखिए जो, जो मिट्टी है वो इन सब इसी को ही मैं इसमें डाल दूंगी और फिर ऊपर से अच्छी मिट्टी डाल के मैं इस प्लांट को लगा दूंगी। तो ये देखिए ये सब इसी में। और 20 लीटर की जो है ये पेंट वाली दोस्तों बकेट है, तो ये प्लांट्स इसमें अच्छे से डेवलप होगा। इसकी रूट्स जो है काफ़ी नीचे तक चली जाएंगी और इनको स्पेस मिलेगा डेवलप होने का रूट्स को। तो मैं सब इसमें बकेट में ये सब चीज़ें डाल दूंगी। और जितनी भी इसकी करी पत्ते की जो पत्तियां वगैरह थी दोस्तों वो सब मैंने हटा दी थी, पीली पड़ रही थी तो मैंने ये हटा दी हैं और सब मैं इसमें डाल दूंगी।
तो एक हाथ में दोस्तों मेरे में कैमरा है और एक हाथ में मैं एक हाथ से मैं काम नहीं कर पा रही थी तो मैंने हेल्प ली है। ये देखिए इस तरह मैं इसमें डाल के सारी मिट्टी मैंने इसमें डाल दी है, पत्तियाँ भी डाल दी हैं। और अब ये रही इसमें दोस्तों वर्मी कंपोस्ट मिला के मैंने अपनी गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट मिला के मैंने इसमें ये डाल दी है दोस्तों। अब इसमें इस प्लांट को ये देखिए इस तरह से लगा देंगे ताकि अच्छे से इसकी दोस्तों जब तक इसकी जड़ें नीचे तक जाएँगी तब तक ये हमारी पत्तियाँ वगैरह कंपोस्ट बन चुकी होगी इनकी। तो करी पत्ता का वीडियो ये कैसा लगा आप ज़रूर बताएँ मुझे कमेंट करके। दोस्तों अगर अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। अब इसको हम मिट्टी से कवर कर देंगे दोस्तों इस तरह। पूरा पॉट अच्छे से कवर कर देंगे। फिर इसमें पानी दे देंगे और कुछ दिन के लिए हम इसको लगभग चार से पाँच दिन हम शेड में रख देंगे। वैसे भी तो अभी थोड़ा सर्दियों का मौसम है तो हल्का सा शेड में रख देंगे और फिर ये अच्छे से डेवलप होगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।